Hello Dosto, कैसे हो? इस Video में हम जानने वाले कोई भी ऐसा स्मार्टफोन में pro mode को कैसे सिलेक्ट करना, किस तरीके से सेटिंग करके photography करना, जिसमें ISO, aperture, shutter speed, white balance, ultra wide angle, standard angle, इसके बाद auto focus mode, manual focus mode, इसी के बारे में हम पूरी डिटेल के साथ जानने वाले, सीखने वाले। तो देखते रहिए पूरी Video. और इस Video देखने के बाद कोई भी ऐसा स्मार्टफोन में आप pro mode को सिलेक्ट कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं और आसानी से photography कर सकते हैं। तो इसी के बारे में हम पूरी डिटेल के साथ इस Video में जानने वाले, तो देखते रहिए पूरी Video. और अभी तक यहाँ पर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत से जाके सब्सक्राइब कर दीजिए। तो गाइस, सबसे पहले आप जो भी स्मार्टफोन में photography करने वाले हैं तो उस स्मार्टफोन का जो भी कैमरा होता है उस कैमरे को आपको क्लीन कर लेना है, यानी कि साफ कर लेना है। इसके बाद जो भी हम photography करते हैं तो कैमरा ऑन करते हैं, इसके बाद आपको सेटिंग में चले जाना। सेटिंग में जब भी आप जाते हो जिसमें आपको full frame sensor, crop sensor, इस तरीके से आपको फ्रेम सेटिंग करना होगा, जिसमें आपको सिक्सटीन जी एम नाइन रेशियो या तो नाइन जी एम सिक्सटीन रेशियो, इस तरीके से यहाँ पे आप क्रॉप सेंसर सिलेक्ट करोगे, जिसकी वजह से जब भी आप photography करते हो तो आपकी फ़ोटो बेटर आएगी। तो फर्स्ट आपको सेटिंग ये कर देना, इसके बाद आपको कौन सा सेटिंग करना वो यहाँ पे मैं आगे बताता हूँ। और दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है, यानी कि जब भी आप photography करने के लिए जाते हो तो उसमें यहाँ पे आपका बैकग्राउंड जो भी होता है वो यहाँ पे आपको परफेक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आखिरकार बैकग्राउंड कौन सा है, किस तरीके से लाइटिंग है, इसके बाद यहाँ पे ज़्यादा लाइट पड़ रही है या तो कम लाइट पड़ रही है, इस तरीके से यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको photography करना है, यानी कि अच्छा बैकग्राउंड होगा जिसकी वजह से जो भी आपका सब्जेक्ट होता है वो परफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। धीरे धीरे यहाँ पे मेरा कैमरा घूम रहा है, इसमें आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे मेरी Video शूट हो रही। तो गाइज यहाँ पे इसी तरीके से यहाँ पे आपको सही बैकग्राउंड को सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कैमरा सेटिंग करना होगा, या तो मोबाइल में जब भी आप photography करते हो तो मोबाइल में जो भी कैमरा आता है उसमें यहाँ पे आपको सेटिंग करनी होगी। इसके बाद यहाँ पे तीसरा खास इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी आप आउटडोर शूट करने के लिए जाते हो तो कहीं पे photography करने के लिए जाते हो तो आपको जल्दबाजी नहीं करना, यानी कि सही तरीके से आपका स्मार्टफोन को इस तरीके से पकड़ देना। इसके बाद जब भी आप फोटो शूट करते हो तो आपका जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट होता है वो क्लियर यहाँ पे आपको दिखाई देता है या नहीं देता। पाँच से दस सेकंड आपको रुकना है, सही से फोकस होने देना है। इसके बाद ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना और सही से यहाँ पे आपका हाथ न हिले, इस तरीके से यहाँ पे आपको क्लिक कर देना, जिसकी वजह से जो भी आपकी इमेज है वो यहाँ पे परफेक्ट और यहाँ पे शार्प फोटो आपको देखने को मिलेगी। तो ऐसा क्यों होता है, यानी कि आप photography करने के लिए जाते हो और यहाँ पे आपका, यानी कि आप डी एस एल आर में photography करते हो तो उसमें यहाँ पे इमेज सेंसर बड़ा होता है, इसलिए यहाँ पे आप जल्दबाजी में photography यानी कि कंटिन्यूटी शॉट लेते हो तो भी कोई भी ऐसी दिक्कत नहीं होती है। लेकिन हमारा जो भी स्मार्टफोन होता है उसमें इमेज सेंसर छोटा वाला यूज़ होता है, इसलिए यहाँ पे फोकस होने में थोड़ा टाइम लगता है। इसके बाद ही यहाँ पे आपको photography करना ताकि आपकी इमेज जो भी वो परफेक्ट आपको देखने को मिलेगी। तो गाइस तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है। तो गाइस यहाँ पे मोबाइल में मैंने कैमरा ऑन कर लिया। इसके बाद हम pro mode को सिलेक्ट करेंगे। pro mode को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे खुद में खुद कैमरा ने सेटिंग कर रखी है, यानी आईएसओ आप देखोगे तो टू फाइव फाइव टू है। इसके बाद यहाँ पे शटर स्पीड देखोगे तो one by eight zero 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 है। इसके बाद यहाँ पे वाइट बैलेंस आप देखोगे तो ऑटो में है।
तो गाइस यहाँ पे जो भी हमारा ऑटो फोकस मोड है उसको यहाँ पे आपको मैनुअल फोकस मोड कर देना। तो यहाँ पे मैं मैनुअल फोकस मोड कर देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने मैनुअल फोकस मोड कर दिया। इसके बाद यहाँ पे आपका जो भी यहाँ पे अल्ट्रा वाइड एंगल है तो उसको यहाँ पे आपको चेंज करके स्टैंडर्ड पे कर देना है, जिसकी वजह से जो भी यहाँ पे आप photography करते हो तो उसका यहाँ पे दो या तो तीन कैमरा आपके स्मार्टफोन में होगा तो सही कैमरा यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको कौन सा सेटिंग करना है कि आपकी लाइटिंग ज़्यादा यहाँ पे रेड पड़ रही या तो ब्लू पड़ रही, इस तरीके से प्रॉब्लम होता है, तब यहाँ पे आपका जो भी वाइट बैलेंस है उसको यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा। लेकिन आप दिन में photography करते हो या तो आउटडोर शूट कर रहे हो जिसमें आपका जो भी वाइट बैलेंस है उसको यहाँ पे आपको ऑटो में कर देना, नहीं तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे अलग ऑप्शन दिया गया है तो उसको भी यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आपकी लाइटिंग ज़्यादा यहाँ पे रेड पड़ रही जिसमें यहाँ पे आपको सेटिंग करना होगा। इसमें यहाँ पे आपको किस तरह की सेटिंग करना वो यहाँ पे मैं बताता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे केल्विन दिखाई दे रहा है, यानी कि देख सकते हैं आप जैसे यहाँ जैसे यहाँ पे को देख सकते हैं ब्लू जैसा दिखाई देता है। इसके बाद यहाँ पे केल्विन को यहाँ पे बढ़ा रहा हूँ जिसमें आप देख सकते हो, इसके बाद रेड, इस तरह यहाँ पे आपको दिखाई देगा। तो उसी प्रकार यहाँ पे आपको सेटिंग करना है, यानी कि इसी प्रकार यहाँ पे आपको सेटिंग करना है, यानी कि ज़्यादा रेड पर रही लाइट तो आपको रेड पे नहीं जाना, लेकिन यहाँ पे केल्विन को आपको घटा देना है, यानी कि देख सकते हैं ऐसे यहाँ पे आप घटाओगे यानी कि ब्लू करोगे, जिसकी वजह से भी आपका सब्जेक्ट है वो यहाँ पे व्हाइट आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे ब्लू लाइट पर रही तो आपका जो भी यहाँ पे सेटिंग यानी कि वाइट बैलेंस है तो उसका केल्विन को यहाँ पे आपको बढ़ा देना है, जिसकी वजह से यहाँ पे सही इमेज आपको देखने को मिलेगी। तो गाइस यहाँ पे जो भी हमारा वाइट बैलेंस है उसको यहाँ पे मैं ऑटो में कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप जब भी यहाँ पे फोटो शूट करने के लिए चाहते हो या तो आउटडोर शूट कर रहे हो जिसमें ज़्यादा लाइट पड़ रही तो आपका जो भी यहाँ पे आईएसओ है उसको पहले आपको कम कर लेना है, यानी कि यहाँ पे मैंने ऑटो में कर रखा है, लेकिन आप सौ पे रख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे वन सिक्सटीन रख सकते हैं, दो सौ पे रख सकते हैं, लेकिन 200 से ज़्यादा यहाँ पे आपको नहीं करना है, यानी कि आप आउटडोर शूट कर रहे हो इसलिए। लेकिन आप नाइट में photography करते हो, वीडियोग्राफी करते हो, या तो आप ऐसी जगह पे आप photography करते हो जिसकी लाइट बहुत ही कम है और यहाँ पे आप photography करना चाहते हैं तो जो भी आपका आईएसओ है उसको यहाँ पे आपको बढ़ा देना है, जिसमें आप 500 भी कर सकते हो और 1000 भी कर सकते हो, लेकिन 1000 से ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो काफ़ी सारी दिक्कतें आएगी, आपकी इमेज में नॉइस देखने को मिलेगी। इसलिए यहाँ पे आपको इस तरीके से सेटिंग करना है, यानी कि आप आउटडोर शूट करें तो आपका आईएसओ जो भी है उसको यहाँ पे कम कर लीजिए। और यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा अंधेरे में photography करते हो या तो बहुत ही लो लाइट है उसमें आप photography करते हो या तो वीडियोग्राफी करते हो तो आपका आईएसओ जो भी है उसको यहाँ पे आपको बढ़ा देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको शटर स्पीड पे चले जाना। शटर स्पीड में आखिरकार कौन सा सेटिंग है वो यहाँ पे मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा कि शटर स्पीड को आप सिलेक्ट करते हो और यहाँ पे आपका शटर स्पीड जो भी है उसको यहाँ पे जितना वन बाई दो हज़ार करोगे, जिसमें आपका जो भी यहाँ पे सब्जेक्ट होता है वो यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि जो भी हमारा शटर स्पीड होता है उसका यहाँ पे जो भी बिंदु होता है वो बहुत ही छोटा हो जाता है। लेकिन जैसे मैं शटर स्पीड को बढ़ाऊंगा तो आप देख सकते हैं बहुत ही वाइट आपको देखने को मिलेगा, यानी कि देख सकते हैं वन बाई यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता, यानी कि one by sixteen, one by fifteen, इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं वन बाई पंद्रह। इस तरीके से यहाँ पे ज़्यादा यहाँ पे आप शटर स्पीड को बढ़ाओगे तो आपकी जो भी इमेज है या तो जो भी आपकी वीडियो शूट हो रही है उसमें यहाँ पे आपको वाइट देखने को मिलेगा। इसलिए यहाँ पे आपको सही सिलेक्ट करना है।
यानी कि आप photography करने के लिए जाते हो और शटर स्पीड को ही यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा, यानी कि शटर स्पीड से यहाँ पे आपको सेटिंग करना, जिसकी वजह से आपकी इमेज जो भी वो यहाँ पे आपको परफेक्ट देखने को मिलेगा। यानी कि देख सकते हैं वन बाई वन सिक्सटीन यहाँ पे मैंने शटर स्पीड सेटिंग किया, जिसमें हमारी इमेज आप देख सकते हैं यहाँ पे किस तरीके से देखने को मिलेगी, यानी परफेक्ट और यहाँ पे क्लियर के साथ यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, यानी कि नॉइस देखने को नहीं मिलेगी। तो इसलिए यहाँ पे आप जब भी आप आउटडोर शूट कर रहे हो जिसमें आपका शटर स्पीड जो भी है उससे ही यहाँ पे आपको व्हाइट करना है और यहाँ पे ब्लैक करना है, ताकि आपकी इमेज जो भी वो यहाँ पे आपको परफेक्ट देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एक ऑप्शन राव का ऑप्शन, जिसमें आप photography करते हो तो आपकी इमेज की जो भी यहाँ पे एमबी होती है उसकी साइज होती है वो यहाँ पे क्रॉप तो हो जाती है, लेकिन आपको क्लियर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। यानी कि कैसे, यानी कि देख सकते हैं यहाँ पे जो भी सेंसर यूज़ होता है वो परफेक्ट और यहाँ पे पूरा का पूरा सेंसर यूज़ होता है। इसलिए यहाँ पे मैं एक बार यहाँ पे photography करता हूँ, इसके बाद आपको बताता हूँ कि किस तरीके से इमेज आ रही है। तो गाइस यहाँ पे राव मोड को हमने सिलेक्ट कर दिया। इसके बाद हम पुनः photography की, जिसमें यहाँ पे क्रॉप हमारी इमेज आई, लेकिन यहाँ पे आप क्लियरिटी देखोगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरी की पूरी यहाँ पे क्लियरिटी आपको देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि जो भी हमारा सेंसर इमेज सेंसर होता है वो पूरे का पूरा यूज़ होता है। इसलिए यहाँ पे आप आउटडोर शूट करने के लिए जाते हो जिसमें आपको तीन इंपॉर्टेंट सेटिंग ये करके रखना है, यानी कि आपका शटर स्पीड, आईएसओ और अपने राव को यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर देना है, जिसकी वजह से जो भी इमेज सेंसर होती है वो पूरे के पूरे यूज होती है। इसके बाद यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ये बता दूं, यानी कि देख सकते हैं आपके डिस्प्ले में माइनस प्लस वाला यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसमें किस तरह के सेटिंग करना और कब आपको इसको यूज़ करना वो यहाँ पे मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। यानी कि जब भी यहाँ पे आप बढ़ा देते हो, यानी कि प्लस कर देते हो, तो जो भी हमारी लाइटिंग है वो यहाँ पे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी, उसको कम कर देखो तो यहाँ पे लाइटिंग बहुत ही कम देखने को मिलेगी। तो वो यहाँ पे कब और किससे सेटिंग करना वो यहाँ पे मैं समझाता हूँ। यानी कि आपने शटर स्पीड भी सेटिंग कर लिया और यहाँ पे आपने आईएसओ भी सेटिंग कर लिया, सब कुछ सेटिंग करने के बाद आपकी इमेज परफेक्ट तरीके से देखने को नहीं मिलती, यानी कि लो लाइट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी। तब हमको इसका इस्तेमाल करना कैसे, यानी कि हमने आईएसओ सेटिंग कर लिया, शटर स्पीड सेटिंग कर लिया, लेकिन जो भी हमारा सब्जेक्ट होता है उसमें पे लाइट हमको कम देखने को मिलेगी, तो यहाँ से आपको बढ़ा देना, जिसकी वजह से जो भी आपका सब्जेक्ट होता है और बैकग्राउंड होता है उसकी लाइट यहाँ पे बढ़ जाएगी और आपकी इमेज परफेक्ट आपको देखने को मिलेगी। तो गाइज यहाँ पे आपको पता चल गया कि प्रो मोड में आपको किस तरीके से सेटिंग करना और यहाँ पे खास इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से आपको सेटिंग रखना है। यानी कि देख सकते हैं यहाँ पे मैंने कौन सा सेटिंग कर रखा है वो यहाँ पे आपको लाइव प्रूफ के साथ यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। यानी कि देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो भी यहाँ पे फ्रेम है वो यहाँ पे सिक्सटीन जम नाइन है। इसके बाद यहाँ पे सेकंड यहाँ पे हमने ऑफ कर रखी, इस कोई भी ऐसा टूल या तो कोई भी ऐसा मोड हमने सिलेक्ट नहीं कर रखा है। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से आपको सेटिंग करने के बाद ही यहाँ पे आपको photography करना है।